ऐसे कौन-कौन से केस हैं जो अगर पत्नी ने पति के ऊपर किए तो पति को मिल सकता है तलाक? जी हाँ, आप सभी ने बिल्कुल ठीक समझा। ऐसे बहुत सारे केस होते हैं कि अगर पत्नी उन केसों को करे तो पति को मेंटल क्रुएलिटी के ग्राउंड पर तलाक मिल सकता है। इसका अर्थ बिल्कुल भी ये नहीं है कि मैं कहीं पर भी तलाक को बढ़ावा दे रही हूँ, बल्कि ये वीडियो मैं उन लोगों के लिए बना रही हूँ, उन पुरुषों के लिए बना रही हूँ जो कि वाकई में अपनी पत्नी से परेशान हैं, जिनकी शादीशुदा ज़िंदगी बहुत अच्छी तरह से चल रही है या छोटी-मोटी गलतफहमियों की वजह से खटास आ गई है। उस खटास को दूर करने का प्रयास हम करते हैं आप सभी के साथ मिलकर। इसके लिए मैंने आप सभी के साथ एक प्री मैरिटल काउंसलिंग की सीरीज़ चलाई हुई है, वो प्लीज़ आप ज़रूर देखिएगा। इसके साथ साथ एक विशेष सूचना कि इसी 29 तारीख को यानी कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी को इस चैनल के चलते हुए एक साल होने जा रहा है और ये जो चैनल एक साल हंसी खुशी चला वो सिर्फ आप सभी के प्यार की बदौलत चला। तो इस शनिवार को ठीक तीन बजे लाइव मैं आप सबके बीच आने वाली हूँ। मैं Advocate Mohini Mona आप सभी का पुनः स्वागत करती हूँ और आप सभी देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल Mohini Mona Advocate. अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक Subscribe ना किया हो या आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी Subscribe कर दें ताकि आपको इसी तरह के लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन की जानकारी सबसे पहले मिल सके। तो आइए चलते हैं फटाफट वीडियो की ओर। जैसा मैंने आप सभी को शुरुआत में बताया था कि पति और पत्नी के बीच में जब भी विवाद उत्पन्न होते हैं, गलतफहमियां आती हैं, आ, किसी भी तरह की मिसअंडरस्टैंडिंग आती है, वो आती है कम्युनिकेशन गैप की वजह से। और जब पति और पत्नी के बीच में कम्युनिकेशन गैप होता है तो ये बहुत ही लाजमी होता है या बहुत ही स्वाभाविक होता है कि दोनों के दोनों लोग कोर्ट की तरफ अपना रुख कर लेते हैं। देखिए, बहुत सारे केसेस होते हैं जो पत्नियां पति के ऊपर करती हैं, बहुत सारे केसेस होते हैं जो पति अपने पत्नियों के ऊपर करते हैं। अब मान लीजिए पति ने सेक्शन 9 का केस लगाया है या फाइल किया है पत्नी के ऊपर, कोर्ट में, फैमिली कोर्ट में वो केस चल रहा है, क्योंकि उनकी हंसती खेलती गृहस्थी में किसी ने नज़र लगाई है या किसी ने उनको भड़काया है इधर की उधर की बातें करके। इसी तरह से पत्नी ने 125 सीआरपीसी यानी कि खर्चे का केस दर्ज किया है पति के खिलाफ या पति के ऊपर। कोई बात नहीं, ये उनका कानूनी अधिकार है कि अगर पति उनको ठीक तरह से नहीं रख रहा और जानबूझ करके वो अपनी पत्नी को खर्चा नहीं दे रहे हैं तो यहाँ पर पत्नियाँ अपने पति के ऊपर खर्चा कर सकती हैं।
लेकिन बहुत बार ऐसा देखा गया है कि जब सेक्शन 9 का मुकदमा किया है पति ने और पत्नी ने 125 का मुकदमा किया है, तो पत्नियां यहाँ पर सेक्शन 9 की बातें छोड़ करके, 125 की बातें छोड़ करके और वो फटाफट 307 का केस कर देती हैं, चार सौ अट्ठानवे ए का केस कर देती हैं या इसी तरह के और क्रिमिनल केसेस उनके ऊपर दर्ज कर देती हैं। यहाँ पर सीधा-सीधा इसका एक ही मतलब निकलता है कि उस पत्नी ने कलुषित दिमाग से या दूषित दिमाग से अपनी गृहस्थी को बचाने की बजाय उसने अपने पति को सजा दिलवाने के लिए क्रिमिनल केस कर दिया है। इसका अर्थ ये होता है कि आप अपनी गृहस्थी को नहीं बचाना चाह रही हैं। पहले सेक्शन 9 का मुकदमा आपके पति महोदय ने किया था आपके ऊपर और आपने उसमें साथ साथ चलने की बजाय और आपने अचानक से अब क्रिमिनल केसेस कर दिए। तो ये कहीं ना कहीं आ, ऐसा प्रतीत नहीं होता कि आपने जानबूझ करके बाद में सोची समझी चाल के तहत ये केस किए हैं। यही वजह है कि कोर्ट में पत्नियां जो वाकई में दुखी होती हैं तो गलत पत्नियों के झूठे केसेस की वजह से उनके सच्चे केस भी खटाई में आ जाते हैं। आ, अब देखिए, आपने अगर क्रिमिनल केसेस किए हैं अपने पति के खिलाफ तो इसका अर्थ ये हुआ कि आप अपने पति को सज़ा दिलवाना भी चाहती हैं और उसको जेल भी भिजवाना चाहती हैं। वो सात साल, दस साल आजीवन कारावास तक हो सकता है। तो सेक्शन नौ को छोड़ करके आप क्रिमिनल केसेस की तरफ अगर ये भागी हैं तो कोर्ट इस पर बहुत ही पैनी नज़र अपनी बना करके रखता है। इसी तरह से जब लड़कियां मल्टीपल केसेस करती हैं, क्रिमिनल केसेस करती हैं और पनिशमेंट दिलवाने का उनका एकमात्र ध्येय होता है, जिसकी वजह से जो पति हैं उनके ऊपर मानसिक परेशानी भी आती है, उनकी समाज में छवि भी धूमिल होती है, उनका काम धंधा में भी परेशानी आती है और अगर वो प्राइवेट जॉब कर रहे हैं तो उनके जॉब के लेने के देने पड़ जाते हैं। आसपास वो किसी से बातचीत करने लायक नहीं रहते और इन सब चीज़ों का उनकी सेहत पर भी असर पड़ता है और वो डिप्रेशन तक में जाते हुए मैंने देखे हैं। देखिए, यहाँ पर आप सभी प्यारी पत्नियों से मैं एक बात कहना चाहूँगी कि अगर वाकई में आपके साथ गलत हुआ है तो आप ज़रूर केस करें, आप उसको ना छोड़ें। लेकिन हाँ, आप सिर्फ बदले की भावना से अपने पति के ऊपर कोई भी केस कर रही हैं तो आप अपना भी स्वास्थ्य खराब कर रही हैं और अपने पति का भी स्वास्थ्य खराब कर रही हैं। समाज में जो छवि है वो आपके पति की भी खराब हो रही है और आपकी स्वयं की भी हो रही है। और अगर आपने झूठा केस अपने पति के ऊपर किया है तो क्या आपने इस बात को सोचा है कि अगर कल को जब आप अपना केस ये साबित नहीं कर पाई तो क्या होगा?
पति आपके ऊपर उल्टे क्रिमिनल केसेस करेगा, डिफेमेशन का केस करेगा, उनकी मानहानि यानी कि उनकी जो छवि थी समाज में उसको धूमिल करने की वजह से जो मानहानि हुई है उसके लिए भी आपके ऊपर वो क्रिमिनल केस कर सकता है। तो इसीलिए आप सभी पत्नियों से हाथ जोड़ के विनती है कि प्लीज़ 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 आप लोग झूठे केसेस ना कीजिए। हाँ, अगर सच में ऐसा हुआ है आपके साथ तो आपके लिए ही ये वीडियो मैं बना रही हूँ। अगर आप के केस में सिर्फ और सिर्फ तारीख मिल रही है तो इन झूठे केसेस की वजह से ही जो कुछ पत्नियों ने डाल रखे हैं, और इस पर सभी फैमिली कोर्ट्स की और सुप्रीम कोर्ट की बहुत ही पैनी नज़र है और सुप्रीम कोर्ट ने बार-बार अपने बहुत सारे केसेस में इन बातों का जिक्र किया है और बार-बार ये कहा है कि अगर आप इस तरह का कोई भी केस करते हैं तो आपके खिलाफ भी कार्यवाही की जा सकती है, क्योंकि ये जो आप मल्टीपल क्रिमिनल केसेस कर रहे हैं आप अपने पति के खिलाफ बिना वजह से सिर्फ और सिर्फ बदले की भावना से, तो ये मेंटल क्रुएलिटी माना जाता है और इस मेंटल क्रुएलिटी की वजह से आपके पति आपसे तलाक मांग सकते हैं इसी ग्राउंड पर और उनको तलाक मिल भी जाएगा। और जहां आपने सिर्फ डराने की वजह से आपने अननेसेसरी के केसेस कर दिए थे और ये सोचा था कि मैं सिर्फ डराऊंगी और मेरी गृहस्थी चलेगी, ऐसा कभी भी नहीं होता, क्योंकि अगर गृहस्थी चलानी है तो उसके दूसरी तरह के केसेस होते हैं और अगर आपने तलाक की तरफ या अलग होने की तरफ जाना है तो उसके दूसरी तरह के केसेस होते हैं। अगर आप सिर्फ ये सोच रही हैं कि आप अपने पति को सिर्फ डराने के लिए केस कर रही हैं, लेकिन असल में वो जो केस है वो उसकी सीरियसनेस को आपने सोचा ही नहीं, क्योंकि वो केसेस कहीं ना कहीं सज़ा दिलवाने के लिए केसेस होते हैं और अगर पति पर झूठा सज़ा दिलवाने का केस, क्रिमिनल केस आपने डाल दिया तो जो चांसेस थे आपकी गृहस्थी के बचने के वो भी बिल्कुल भी नहीं बचने वाले। मैं एक बात फिर से दोहराना चाहूँगी, ये वीडियो मैं उन पत्नियों के लिए बना रही हूँ या उन पतियों के लिए बना रही हूँ जिनकी पत्नियों ने उनके ऊपर गलत केस किए हैं और उसका फ़ायदा आप उठा कर के तलाक का केस दायर भी कर सकते हैं और जीत भी सकते हैं। आशा करती हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो भी बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको मेरे इसी तरह के लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की जानकारी सबसे पहले मिल सके। अपना और अपने परिवार का बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखिएगा। Thank you, take care, bye bye.